सो, आज हम करेंगे प्रॉक्सिमो डिस्टल प्रिंसिपल और locomotion भी करेंगे। सो, सबसे पहले प्रॉक्सिमो डिस्टल प्रिंसिपल के नाम से आपको क्या पता चलता है? अगर कोई साइंस बैकग्राउंड में है तो वो बता सकता है, नहीं तो फिर I will obviously gonna explain. Proximo distal principle मतलब ये होता है जो प्रॉक्सिमो और डिस्टल है वो लैटिन वर्ड है। अगर एमसीक्यूज में आते हैं सो you should remember कि जो प्रॉक्सिमो होता है उसका मतलब होता है क्लोज, यानी कि नज़दीक। क्लोज मतलब बंद करने वाला नहीं, क्लोज मतलब नज़दीक वाला क्लोज। जो डिस्टल रहता है, अगर लेमैन लैंग्वेज में मैं बोलूँ याद रखने के लिए, सो डिस्टल से you can remember distance, यानी कि दूर। सो इंग्लिश में अगर लैटिन को मैं कन्वर्ट करके बोलूँ तो it's away from body, मतलब बॉडी से जो थोड़ा दूर है तो उसको बोलेंगे डिस्टल। तो ये जो प्रिंसिपल है बहुत ही सिंपल है। इसका मतलब ये होता है कि जो डेवलपमेंट रहता है वो सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जाता है। जैसे कि ये डायग्राम आप देख सकते हो, ये डायग्राम सेकंड वाला, फर्स्ट वाला सिफेलोकॉडल का डायग्राम है। सो सेकंड में what you observe कि जो दो, दो एरो है वो क्रॉस हो रहा है मिडल में, ठीक है, सेंटर में। तो इसका सिर्फ यही कहने का मतलब है कि जो डेवलपमेंट होती है बच्चे की वो सेंटर से पेरीफेरी की तरफ आता है। सपोजली this same baby, अगर मैं उसको कैच करने के लिए बॉल देती हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले वो क्या करेगा, सबसे पहले वो स्ट्रेंथ गैदर करेगा। कहाँ, वो एल, वो जो शोल्डर है वो उठाने की कोशिश करेगा, उसके बाद वो आर्म्स उठाएगा, एल्बो उठाएगा, उसके बाद धीरे धीरे वो रिस्ट उठाएगा अपना, उसके बाद वो हैंड मूवमेंट करेगा, उसके बाद उसके फिंगर्स खुलेंगे, फिंगर्स के ग्रिप आएँगे, और उसके बाद he will catch the ball. Very simple, centre से पेरीफेरी की तरफ उसकी स्ट्रेंथ जा रही है। सेम अगर मैं उसको किक करने के लिए बोलती हूँ तो वो किक कैसे करेगा, सेंटर से ही करेगा। सेंटर की तरफ जब मैं सेंटर से वो स्ट्रेंथ गैदर करेगा, जो उसका नी के ऊपर का पार्ट है आर्म वो उठाएगा, उसके बाद सेंटर करेगा, उसके बाद वो अपने फुट से मूवमेंट करने की कोशिश करेगा और किक करेगा। सो, जो ग्रोथ है, जो डेवलपमेंट है वो कहाँ से हो रहा है, सेंटर से पेरीफेरी की तरफ हो रहा है। सो, इसको इसीलिए प्रॉक्सिमो डिस्टल कहा गया है। प्रॉक्सिमो मतलब सबसे पहले नज़दीक वाला उठाएगा, उसके बाद डिस्टल यानी कि दूर वाला उठाएगा। So proximo distal principle, I hope you understood it. Proximo distal हमेशा सेंटर से आउटवर्ड्स की तरफ, तो एमसीक्यू में अगर क्वेश्चंस आते हैं, आ, मैं इसी में पूछ लूँगी end of the lecture questions. So ये था हमारा प्रॉक्सिमो डिस्टल प्रिंसिपल। इसके दो points you should remember surely कि जो ग्रोथ रहता है वो प्रोसीड कहाँ से करता है, फ्रॉम the centre और middle line of the body to the periphery. Periphery मतलब दूर के जो पार्ट्स है, ऊपर ऊपर के जो पार्ट्स है, जैसे कि हैंड्स, लोअर लिम्स, जो लेग्स है, तो ग्रोथ जो रहता है बॉडी के सेंटर से पेरिफेरी की तरफ आता है। So it's a proximo distal direction में जाता है। अब दिस प्रॉक्सिमो डिस्टल डेवलपमेंट जो रहता है ये बायलैटरल रहता है, यानी कि दो हैंड्स है, दो लेग्स है, सो ये बायलैटरल डायरेक्शन में जाता है। And symmetric for the most part, मतलब कि ज़्यादातर पार्ट पे जो रहता है ये सिमेट्रिक रहता है। अभी किसी के हैंड्स छोटे बड़े तो नहीं होते और किसी के लेग्स छोटे बड़े होते नहीं, तो सब सेम साइजेस के होते हैं। It is absolutely symmetric for the for the most part. So both sides of the body पे ये काम करता है। तो एमसीक्यूज में ऐसा आ सकता है कि अगर प्रॉक्सिमो डिस्टल डेवलपमेंट है वो यूनिलेटरल है या बायलैटरल है, सो you can say कि इट इज़ बायलैटरल. अगर इसमें कहा जाता है कि प्रॉक्सिमो डिस्टल डेवलपमेंट है वो सिमेट्रिक है या अनसिमेट्रिक है, so you can say it is symmetric. Very easy. अब आता है लोकोमोशन। थर्ड प्रिंसिपल जो है वो लोकोमोशन। लोकोमोशन बहुत ही सिंपल है। इसमें सिर्फ यही बताया जाता है कि जो ह्यूमन बींग्स है वो अपना लोकोमोशन यानी कि मूवमेंट जो है वो स्टार्ट करते हैं, यहाँ से वहाँ मूव करना। तो सबसे पहले कैसे स्टार्ट करते हैं, एक सीक्वेंस होता है। सो फॉर द बेबीज, तो बेबीज सबसे पहले क्या करते हैं, क्रीप करते हैं। क्रीप मतलब कुछ ऐसा पकड़ के रखते हैं ऐसे, उसके बाद क्रॉल करते हैं, फिर they start slowly slowly start the movement, वो क्रॉल करते हैं ना कैसे चार पैरों पे, यहाँ पे डायग्राम भी है, you can watch. उसके बाद वो वॉक करते हैं, फिर रन करते हैं, फिर ऐसा मतलब जो सीक्वेंस रहता है वो यही रहता है, क्रीपिंग, क्रॉलिंग, वॉकिंग। कहीं पे भी दुनिया का कोई भी बेबी हो, सबका सीक्वेंस यही सेम रहेगा, कुछ अलग नहीं रहने वाला है, ठीक है। So you should remember that first the baby creeps, then crawls and then walks. The time may vary, हाँ टाइम वेरी हो सकता है कि आ, कुछ बच्चे जल्दी क्रीप करना, क्रॉल करना स्टार्ट करते हैं, कुछ बच्चे लेट वॉक करना स्टार्ट करते हैं। It happens, हमारे सराउंडिंग के आसपास भी we have already notice this kind of incident कि every according to their individuality, हर किसी की इंडिविजुअलिटी अलग होती है, उस हिसाब से they respond, but the sequence will be same. Sequence तो यही रहने वाला है। ओके, let's see आपको कितना समझ में आया है। I am gonna check your progress. So सबसे पहला क्वेश्चन है सिफेलोकॉडल प्रिंसिपल का मतलब क्या है। सिफेलोकॉडल प्रिंसिपल का मतलब क्या है, let's see. पहला option, development proceeds from bottom to top an organism. मैंने तो ऐसा तो कुछ नहीं बताया था। बॉटम से टॉप की तरफ जाता है क्या? बॉटम यानी कि टो और टॉप यानी कि हेड। सो नो, पहला ऑप्शन नहीं है। Development proceeds from head to foot, head से फुट की तरफ जाता है, यस ये आंसर तो है। अब let's check C and D. Development proceeds from central to peripheral, central to peripheral की तो बात ही नहीं आई है, so no. Development proceeds from peripheral to centre, peripheral to centre तो कोई प्रिंसिपल ही नहीं है। जो सेकेंड प्रिंसिपल है प्रॉक्सिमो डिस्टल, वो सेंटर टू पेरिफेरल है, सो ये भी हमारा ऑप्शन नहीं है। सो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है development proceeds from head to foot.
Now the second one is proximodistal principle means. Proximo distal principle का मतलब क्या है? Simple, development proceeds from centre to peripheral. पहला ही आंसर है, सेंटर से पेरिफेरल की तरफ जो डेवलपमेंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं? Proximodistal principle. Okay, second option भी देख लेते तो सारे ऑप्शन देख लेते कि कौन से नहीं है। Development process from peripheral to centre, peripheral to centre तो ऐसा कोई प्रिंसिपल ही नहीं है, so this is absolutely no. Development proceeds from head to foot, head to foot, head to foot तो हमारे पहले ही कर चुके, सिफेलोकॉडल है तो ये भी नहीं है। Development proceeds from foot to head, foot to head, foot to head reverse में कौन सा डेवलपमेंट हो रहा है? नो, तो ये भी नहीं है। सो हमारा करेक्ट आंसर है A, development proceeds from centre to peripheral. फिर थर्ड क्वेश्चन है development process is influenced by, development का जो प्रोसेस है वो कौन इन्फ्लुएंस करता है? नेचर, नर्चर, नेचर और nurture, nature and nurture. I think nature and nurture, जो डेवलपमेंट के प्रोसेस है वो नेचर भी इन्फ्लुएंस करता है और नर्चर भी इन्फ्लुएंस करता है, है कि नहीं? नहीं, गलत, इट्स नेचर इन्फ्लुएंस डेवलपमेंट। उसके बाद आता है during the development process the baby first gains control over the hand and then towards the legs, this principle is called dash. जो डेवलपमेंट प्रोसेस है इसका मतलब ये होता है कि जो बेबी सबसे पहला कंट्रोल कहाँ पे गेन करता है? Hand and then towards the leg. तो इस प्रिंसिपल को क्या बोलते हैं? मैंने पहले से ही बताया था कि हैंड मैंने कुछ कैच करने देना है और उसके बाद वो हैंड से लेग की तरफ आना है। सो इस प्रिंसिपल को हम क्या बोलेंगे? तो डेवलपमेंट जो है वो कैसे स्टार्ट हो रहा है कि जो बेबी है उसका कंट्रोल सबसे पहले हैंड की तरफ आ रहा है, सिफेलोकॉडल यानी कि हेड से फुट की तरफ जो मैंने बताया था, जो पहला प्रिंसिपल बताया था, उसके बाद वो लेग की तरफ आ रहा है यानी कि फुट की तरफ आ रहा है। सो ये वाला जो प्रिंसिपल है ये होता है सिफेलोकॉडल प्रिंसिपल, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, an infant exhibits whole arm along with forearm movements before it shows the hand grip or finger grip. This is according to the principle of simple proximodistal, कि जो इन्फेंट है वो पहले आर्म यूज़ कर रहा है, फिर फोर आर्म मूवमेंट कर रहा है, फिर उसके बाद हैंड में ग्रिप ला रहा है, ये मैंने पहले ही एक्सप्लेन कर दिया है। So it is proximodistal. The infant uses the shoulders and elbow to catch an object before it uses wrist and fingers. It is due to, जो इन्फेंट है वो शोल्डर्स का यूज़ कर रहा है और एल्बोज का यूज़ कर रहा है ऑब्जेक्ट को कैच करने में। So development that proceeds from head to foot नहीं, development that proceeds from central axis of the body to peripheral yes. So ये बी है answer. The sequence of locomotion at the babyhood, babyhood का locomotion का मंत्र क्या है? पहले ही मैंने बताया, क्रीपिंग, क्रॉलिंग, Standing and walking, universal mantra, तो ऑप्शन क्या है? बी है। क्रीपिंग आएगा, क्रॉलिंग आएगा, फिर स्टैंडिंग आएगा, फिर वॉकिंग आएगा। उसके बाद एट का क्या है? Development follows the principle of orderly sequence means. Development जिसमें प्रिंसिपल फॉलो किया जाता है ऑर्डरली सीक्वेंस का, उस क्या है, कौन सा प्रिंसिपल फॉलो करते हैं? Okay, the development phases occur one after the other. Advance development phases are followed by primitive development, no. Uh, primitive development stages are followed by advanced, no. It is irreversible, हाँ ये तो हम लोग ने पढ़ा है कि इट इज़ इरिवर्सिबल है। सो, लेकिन ये मतलब पूछ रहा है, ठीक है। Follows the principle of orderly sequence means development follows the principle of orderly sequence means, हाँ इट इज़ इरिवर्सिबल ही है कि ये एक सीक्वेंस फॉलो करता है, ठीक है। और ए भी हो सकता है developmental phases occur one after the other. Okay, that's it for today, bye.